नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 15 June 2022 और स्वागत है आपका Editorial डिस्कशन में। आज तीन इश्यूज को हम डिस्कस करेंगे डिटेल से। सबसे पहला आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का डिस्कस करेंगे। कोई कैंडिडेट एक ही समय पर दो सीट से इलेक्शन ना लड़ सके, इस पर रोक लगाने की आवश्यकता है, इस पर यह पूरा आर्टिकल है। दूसरा आर्टिकल, नेशनल मेडिकल कमीशन ने ना Doctors के प्रोफेशनल कंडक्ट को, को रेगुलेट करने के लिए एक ड्राफ्ट रिलीज किया है, उसी से संबंधित ये आर्टिकल है। तीसरा आर्टिकल यहां पे Child marriage को रोकने के लिए सरकार जो लड़कियों की शादी की मिनिमम एज इंक्रीज करना चाहती है ना, उससे संबंधित है। तो ये भी इशू हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, पक्ष में क्या पॉइंट्स हैं, विपक्ष में क्या पॉइंट्स हैं। इसके बाद ये जो आर्टिकल है ये देखो नॉर्मल है, मालन्यूट्रिशन से संबंधित। मालन्यूट्रिशन से संबंधित बहुत आर्टिकल्स आते हैं हिंदू में, तो सिंपल आर्टिकल है, आज डिस्कस कर सके तो आज करेंगे, डिस्कशन लंबी हो गई तो कल डिस्कस कर लेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल इलेक्शंस में किसी कैंडिडेट के द्वारा दो सीट से चुनाव लड़े जाने से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, Election कमीशन ऑफ इंडिया ने ना यूनियन लॉ मिनिस्ट्री को बोला है कि आप हमारे एक प्रपोजल को कंसिडर कीजिए। प्रपोजल क्या है? अभी देखो प्रोविजन ये है कि कोई भी कैंडिडेट इलेक्शंस में दो सीट से इलेक्शन लड़ सकता है। फॉर एग्जांपल UP में इलेक्शंस कंडक्ट हुए तो प्रोविजन ये है कोई भी कैंडिडेट UP की दो सीट से इलेक्शन लड़ सकता है। तो Election कमीशन ने कहा है कि आप इस प्रोविजन को खत्म कर दीजिए और लिमिटेशन लगा दीजिए कि एक कैंडिडेट एक ही सीट से इलेक्शन लड़ सके। समझ गए, ये इशू है। तो अब बेसिक्स की बात करते हैं। देखो, संविधान ना पार्लियामेंट को अलाउ करता है कि पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट के इलेक्शन से संबंधित सभी मामलों में कानून बना सकता है, और इसी के अकॉर्डिंग पार्लियामेंट ने कानून बनाए हैं, जैसे 1950 का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट, 1951 का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 और उसके बाद 1952 का डीलिमिटेशन कमीशन एक्ट 1952, जिसके तहत समय समय पर डीलिमिटेशन कमीशन गठित किए जाते हैं। हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर में डीलिमिटेशन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सौंपी। अब देखो, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 है ना, ये चुने हुए प्रतिनिधियों के क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन से डील करता है। मतलब बताता है कि जो पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव हैं बनने के लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, उम्र कितनी होनी चाहिए मतलब इलेक्शन लड़ने के लिए, और कब कब चुने हुए प्रतिनिधि डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। इस एक्ट का जो पर्टिकुलर सेक्शन है ना, सेक्शन 33 और क्लास 7, ये अलाउ करता है किसी भी कैंडिडेट को एक ही समय दो कंस्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ने के लिए। जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने दो जगहों से इलेक्शन लड़ा था, एक शायद गुजरात से लड़ा था, एक UP में वाराणसी से।
गुजरात में उन्होंने लड़ा था वडोदरा से। और राहुल गांधी का देख लीजिए, राहुल गांधी ने भी दो जगह से इलेक्शन लड़ा। प्रधानमंत्री मोदी ने तो 2014 में लड़ा था, लेकिन राहुल गांधी ने 2019 में भी एक वायनाड से इलेक्शन लड़ा और एक लड़ा कहां से, अमेठी से। अमेठी से वो हार गए थे। तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 का सेक्शन 33(7 अलाउ करता है कि कोई कैंडिडेट एक ही समय पर दो सीट से इलेक्शन लड़ सकता है। बट देखो इसके साथ साथ सेक्शन 70 ये कहता है कोई भी पर्सन एक ही समय में लोकसभा में दो सीट्स को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, लोकसभा में भी और स्टेट असेंबली में भी दो सीट्स को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल अगर राहुल गांधी दोनों सीट से जीत जाते ना, अमेठी से भी वायनाड से भी, एक से तो उन्हें इस्तीफा देना पड़ता, वो एक ही सीट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं लोकसभा में। यही रूल्स स्टेट असेंबली में लागू हैं। और एक इंटरेस्टिंग चीज आपको बताऊं, 1996 से पहले तो कोई कंडीशन भी नहीं थी, मतलब दो या दो छोड़िए, कई कई कैंडिडेट तो चार चार सीट से इलेक्शन लड़ते थे, लेकिन 1996 में यह रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई कि भैया सिर्फ दो से ही मैक्सिमम आप इलेक्शन लड़ सकते हो, दो से ज्यादा नहीं। आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे 1950s में वाजपेयी ने तीन तीन जगह से इलेक्शन लड़ा, एक बलरामपुर, ग्वालियर और तीसरा मुझे याद नहीं। जैसे देवीलाल हैं वो भी तीन तीन सीट से इलेक्शन लड़ा करते थे, लेकिन छियानवे में रूल आ गया कि मैक्सिमम दो। अब देखो क्वेश्चन ये भी उठता है कि कोई भी कैंडिडेट दो सीट से इलेक्शन लड़ता क्यों है? अब देखो सीधा सा मतलब है, एक पॉइंट तो आपको समझ में आता है कि उसको हार का डर होता है, उसको लगता है कि एक से मैं हार जाऊंगा, मुझे खतरा है, तो दो से लड़ूंगा तो मेरे जीतने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी, है ना। एक तो ये हो गया। दूसरा कैंडिडेट इसलिए भी दो सीट से इलेक्शन लड़ते हैं दिखाने के लिए कि देखो मेरा इन्फ्लुएंस यहां पर भी है, यहां पर भी है, एक समय मैं कहीं से भी जीत सकता हूं। तीसरा, कोई भी कैंडिडेट दो सीट से इलेक्शन इसलिए लड़ता है क्योंकि ये थोड़ी पॉलिटिकल बात है। मान लीजिए प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात से लड़ा तो गुजरात में वो ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर पाएंगे बाकी सीट्स पर, गुजरात के लोगों को अपनापन लगेगा कि देखो प्रधानमंत्री मोदी हमारे स्टेट से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो बाकी सीट्स पर भी इसका असर पड़ेगा, गुजरात के लोग ज़्यादा वोट देंगे। उसी प्रकार से UP से लड़े प्रधानमंत्री मोदी तो UP के लोग भी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए। मतलब कहने का ये है, आसपास के जो वोटर है ना, सिर्फ वो सीट छोड़िए, आसपास के वोटर, उस स्टेट के वोटर भी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं जब कैंडिडेट वहां से इलेक्शन लड़ता है। स्टेट के अंदर भी देख लीजिए, मान लीजिए कोई लीडर नॉर्थ हरियाणा की किसी सीट से इलेक्शन लड़ेगा तो पूरा नॉर्थ हरियाणा इन्फ्लुएंस होगा, साउथ हरियाणा की सीट से इलेक्शन लड़ेगा तो आसपास की सीट भी इन्फ्लुएंस होती हैं।
तो इन प्रोविजंस के कारण ना एक मामला गया था कोर्ट में, इलाहाबाद हाई कोर्ट में, Raja John Bunch versus Union of India. इस केस में ना इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपहेल्ड किया कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के सेक्शन 33 क्लास 7 में कुछ गलत नहीं है, सही है, मतलब जो कुछ है संविधान के अकॉर्डिंग है कि कैंडिडेट दो सीट से इलेक्शन लड़ सकता है, इसमें कुछ गलत नहीं है। बट देखो नुकसान पता क्या होता है, जब कोई कैंडिडेट दो सीट से इलेक्शन लड़ता है ना, तो अब एक सीट से तो उसे इस्तीफा देना पड़ेगा representation of people act section 70 के अकॉर्डिंग, तो सरकार के रिसोर्सेज का वेस्ट हुआ ना। दो सीट से इलेक्शन लड़ रहे हैं, सरकार के रिसोर्सेज का वेस्ट हो गया, दोबारा इलेक्शन कंडक्ट करवाने में खर्चा तो आएगा। और इलेक्शन कमीशन को ना सीट खाली होने के मैक्सिमम छह महीनों के अंदर इलेक्शन करवाना पड़ता है। तो मान लीजिए UP में इलेक्शन कंडक्ट हुए, अब कैंडिडेट दो सीट से चुना गया, एक से उसने इस्तीफा दे दिया, अब वहां पे मान लीजिए इलेक्शन छह महीने बाद होते हैं, तो छह महीने तक तो वो सीट खाली रही ना, छह महीने तक तो उस सीट पर कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं था, तो उस कंस्टिट्यूएंसी के लोगों को भी नुकसान हुआ ना कि छह महीने तो उनकी कोई रिप्रेजेंटेशन है ही नहीं असेंबली में। नेक्स्ट डिसएडवांटेज ये है कि देखो बाकी कंस्टिट्यूएंसीज के साथ ना थोड़ा अन्याय हो जाता है कि उस कंस्टिट्यूएंसी के लोगों को तो दोबारा से अपने प्रतिनिधि को चुनने का मौका मिल गया, लेकिन बाकियों कंस्टिट्यूएंसीज के लोगों को नहीं मिला, तो थोड़ा सा यहां पे इनइक्वालिटी आ जाती है वोटिंग राइट्स में। नेक्स्ट प्रोविजन, देखो आमतौर पर जब चुनाव होते हैं ना, चुनाव में जिसकी सरकार बनी फिर तुरंत आप बाई इलेक्शन करवाओगे तो ज्यादातर चांस यही होता है कि जिस पार्टी की सरकार बनी है ना वही सरकार बाई इलेक्शन जीतती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा देखो इसलिए होता है, लोगों को लगता है कि इस पार्टी की सरकार आ गई है, इस सरकार इस पार्टी के ही कैंडिडेट को जिताते हैं तो कम से कम यहां पे काम तो होंगे, डेवलपमेंट आएगी। तो फिर उस कंस्टिट्यूएंसी के लोग जो है ना ज्यादातर समय रूलिंग पार्टी के कैंडिडेट को ही वोट देते हैं। तो यह भी एक डिस्क्रिपेंसी है डेमोक्रेसी में कि रूलिंग पार्टी को एडवांटेज हो जाता है, उसकी नई नई सरकार बनी है तो बाई इलेक्शन में उस पार्टी का ही कैंडिडेट जीतता है। तो इन सब रीजंस के कारण इलेक्शन कमीशन ने अब प्रपोजल भेजा है लॉ मिनिस्ट्री को कि भैया प्लीज आप रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के सेक्शन 33 क्लास 7 में चेंज कर दीजिए और यह कर दीजिए कि कोई भी कैंडिडेट सिर्फ एक सीट से इलेक्शन लड़ सके, दो सीट से नहीं। और अगर आप नहीं करना चाहते तो कम से कम इतना प्रोविजन कर दीजिए, जो कैंडिडेट दो सीट से इलेक्शन लड़ा और उसने एक सीट से इस्तीफा दिया, वही कैंडिडेट बाई इलेक्शन का खर्चा भरेगा।
समझ गए? मान लीजिए राहुल गांधी दो सीट से जीत गए, एक सीट से जिससे वो इस्तीफा देंगे ना, तो राहुल गांधी ही उस सीट पर होने वाले बाई इलेक्शन का सारा खर्चा भरेंगे। तो ये एक डेटरेंस का काम करेगा। वैसे देखो एक और सजेशन भी है। सजेशन ये है, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर राहुल गांधी दोनों सीट पर जीत जाते हैं, जीते नहीं अमेठी में, हार गए, लेकिन मान लीजिए जीत जाते अमेठी में भी और वायनाड में भी, तो अमेठी में, अमेठी से मान लीजिए उन्होंने इस्तीफा दे दिया और दूसरे नंबर पे आए स्मृति ईरानी, तो दूसरे नंबर पे जो कैंडिडेट आया ना उसको बाद में कैंडिडेट बना दो, उसी मतलब उसी सीट से रिप्रेजेंटेटिव बना दो। मतलब जिस सीट से कैंडिडेट इस्तीफा दे रहा है ना, तो उस इलेक्शन में दूसरे नंबर पे जो कैंडिडेट आया था ना, तो दूसरे नंबर वाले को अब रिप्रेजेंटेशन दे दो उस सीट का, बजाय के फिर से इलेक्शन करवाने के। तो ये भी एक अच्छा सॉल्यूशन है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, एक से अधिक सीट पर यानी दो सीट पर कैंडिडेट्स के द्वारा इलेक्शन लड़े जाने से संबंधित। अब चलते हैं आगे। अगला आर्टिकल ना Doctors से संबंधित है। Doctors को गाइडलाइंस देने के लिए नेशनल मेडिकल कमीशन ने एक ड्राफ्ट जारी किया है, ड्राफ्ट ऑफ रेगुलेशंस। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये ड्राफ्ट देखो नेशनल मेडिकल कमीशन ने इसलिए जारी किया है ताकि Doctors का जो प्रोफेशनल कंडक्ट है ना उसे इंप्रूव किया जा सके, मतलब डॉक्टर और ज़्यादा बेहतर ढंग से प्रोफेशनली काम कर सकें। तो ये जो ड्राफ्ट है ना इसमें कई सारे चैप्टर्स हैं। चैप्टर 2 से लेकर चैप्टर 6 डील करते हैं Doctors के प्रोफेशनल कंडक्ट के बारे में। फॉर एग्जाम्पल जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं उनकी क्या ड्यूटीज हैं अपने पेशेंट्स के प्रति, एक डॉक्टर की दूसरे डॉक्टर के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, Doctors की पब्लिक के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और सबसे लास्ट में प्रोफेशनल मिसकंडक्ट क्या है और क्या नहीं है। राइटर कहते हैं देखो ज़्यादातर जो रेगुलेशंस है ना वो पहले एक बॉडी हुआ करती थी medical council of India. Medical council of India के द्वारा जो रेगुलेशंस जारी किए गए थे वही सेम है जो अब डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया है नेशनल मेडिकल कमीशन के द्वारा। लेकिन कुछ प्रोविजंस नए हैं और जिनको लेके हमारा ऐतराज भी है। जैसे एक प्रोविजन ये किया गया है किसी भी डॉक्टर को अपने पिछले 3 साल के जो भी पेशेंट्स उन्होंने देखे हैं ना डॉक्टर ने, उनका रिकॉर्ड संभाल के रखा रखना है। मतलब जिन भी पेशेंट्स ने कंसल्ट किया है डॉक्टर से पिछले 3 सालों में, उन सब का रिकॉर्ड डॉक्टर को संभाल के रखना है। राइटर कहते हैं देखो बहुत सारे Doctors हैं जो इकोनॉमी ऑफ स्केल पे खेलते हैं, मतलब उनकी कंसल्टेशन फीस काफ़ी कम होती है, वहां पे उनके क्लिनिक्स में स्टाफ भी काफ़ी कम होता है। लेकिन इस प्रोविजन की वजह से ना डॉक्टर के ऊपर कंप्लायंस कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी, उसे अलग से स्टाफ रखना पड़ेगा, एक्स्ट्रा उनका खर्चा आएगा, बर्डन इंक्रीज हो जाएगा, उनका टाइम भी वेस्ट होगा, तो उनको कंसल्टेशन फीस अपनी इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो इससे किसका नुकसान होगा? जनता का नुकसान होगा। अब एक और प्रोविजन है, अगर देखो कोई स्टेरिलाइजेशन करवाता है ना, फॉर एग्जांपल नसबंदी, तो इसके लिए ना हस्बैंड और वाइफ दोनों की कंसेंट चाहिए। राइटर कहते हैं देखो मान लीजिए कोई सिंगल है, शादी नहीं हुई है या फिर कोई और रीजन है, डाइवोर्स है, तो उन रीजन्स में क्या करेंगे फिर वो, मतलब स्टेरिलाइजेशन नहीं करवा सकेंगे। इवन इससे भी ज़्यादा ये इंडिविजुअल ऑटोनॉमी के अगेंस्ट है। मतलब मान लीजिए हस्बैंड वाइफ हैं, हस्बैंड कहते हैं स्टेरिलाइजेशन करवाना या फिर वाइफ कहती है स्टेरिलाइजेशन करवाना है, तो किसकी सुनी जाएगी? अब फाइनली तो डिसीजन ये होएगा ना कि किसी भी पर्सन को अपनी बॉडी के ऊपर पूरा अधिकार है, तो बॉडी के ऊपर जो अधिकार होता है ना उसका हनन हो जाएगा अगर दोनों की कंसेंट जरूरी हो जाएगी। नेक्स्ट, पहले एक कंट्रोवर्शियल प्रोविजन था कि Doctors को चरक शपथ लेनी होगी, इस प्रोविजन को ड्रॉप कर दिया गया है। और पहले जो डिक्लेरेशन ऑफ जनेवा के अकॉर्डिंग Doctors ओथ लेते थे ना, उसी के अकॉर्डिंग अब ओथ ली जाएगी Doctors के द्वारा। राइटर कहते हैं तो अच्छी चीज़ है, वैसे भी वर्ल्ड मेडिकल एसोसिएशन का फाउंडर मेंबर है इंडिया, और इंडिया ने वर्ल्ड मेडिकल एसोसिएशन की डिक्लेरेशन में ड्राफ्ट बनाने में भी कंट्रीब्यूट किया था। नेक्स्ट, ये बोला गया है कि सभी जो प्रैक्टिशनर हैं वो मेडिसिन के क्षेत्र में जो इवॉल्विंग नॉलेज है ना उससे अपने आप को अवगत करवाएंगे ताकि पेशेंट्स को बेहतर से बेहतर ढंग से केयर प्रोवाइड की जा सके। और इसके लिए जो प्रैक्टिसिंग Doctors हैं ना उनको कुछ कोर्स वगैरह करने के लिए भी कंडीशन लगाई जा सकती है, ऐसा कुछ। तो राइटर कहते हैं देखो वैसे भी आज के समय में ना डिजिटलाइजेशन का जमाना है, Doctors खुद ही अपने आप को अपडेट करवाते रहते हैं। अब दोबारा से कॉलेज एजुकेशन दोगे क्या उनको Doctors को? स्कूल टीचर वाली जो अप्रोच है वो सही नहीं है, Doctors खुद भी काम करते करते सीखते रहते हैं और आज के समय में लेटेस्ट जो डेटा है वो नेट पे अवेलेबल होता है, Doctors आसानी से पढ़ सकते हैं। तो जो मेडिकल प्रैक्टिशनर है ना वो मेच्योर लर्नर है, एक आम इंसान की तरह वो एक्ट नहीं करते कि हाँ नेट पे देखा किसी भी वेबसाइट पे और उन्होंने उसी के अनुसार प्रिस्क्राइब करना स्टार्ट कर दिया। उन्हें पता होता है कि कहाँ से जर्नल्स पढ़ने हैं, कौन सी इंफॉर्मेशन लेनी है। तो Doctors को आप फोर्स नहीं कर सकते सीखने के लिए कि ये कोर्स आपको करना ही करना है। और देखो ड्राफ्ट में ये भी बोला गया है कि ये कमेटी डिसाइड करेगी कि प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए उनको कौन सा कंटेंट अभी सीखने की आवश्यकता है।
ये कहते हैं राइटर कि देखो यूएसए में ऐसा ही प्रोविजन किया गया है 2000 के बाद से ही रीसर्टिफिकेशन का, कि आपको रीसर्टिफाई करने की आवश्यकता है समय समय पर। लेकिन ना यूएसए में कॉर्पोरेट प्रोग्राम्स आ गए Doctors के लिए रीसर्टिफिकेशन के लिए, लेकिन Doctors को कुछ खास फायदा हुआ नहीं इस प्रकार के प्रोग्राम से। तो जिस प्रोग्राम से, जिस प्रोविजन से यूएसए के Doctors को फायदा नहीं हुआ, फिर वो हम इंडिया में क्यों लेके आए। नेक्स्ट पॉइंट, देखो ड्राफ्ट में एक प्रोविजन ये भी किया गया है कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा कई बार कुछ एजुकेशनल एक्टिविटीज करवाई जाती हैं, फॉर एग्जांपल सेमिनार करवा दिया, तो इन एक्टिविटीज में ना मेडिकल प्रैक्टिशनर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, रोक लगा दी है ड्राफ्ट में। तो राइटर कहते हैं देखो ब्लैंकेट बैन सही नहीं है, इससे लेटेस्ट डेवलपमेंट्स के बारे में ना इंफॉर्मेशन फ्लो नहीं होगी। कई बार ये सेमिनार्स जो कंडक्ट करवाए जाते हैं फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा, मतलब स्पॉन्सर करती हैं फार्मास्यूटिकल कंपनीज और मेडिकल प्रैक्टिशनर्स उनमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो इससे बाकी जो Doctors हैं ना उनको भी बहुत कुछ जानने को मिलता है, इंफॉर्मेशन अच्छे से फ्लो होती है, तो गाइडलाइंस दी जाती हैं, जा सकती हैं पर्टिकुलर, बजाय इसके कि ब्लैंकेट बैन किया जाए इन एक्टिविटीज़ को। यह भी बोला गया है ड्राफ्ट में कि सोशल मीडिया पर जो स्कैन इमेजेस हैं वो शेयर नहीं की जा सकती। तो फिर से बोलते हैं राइटर कि इंफॉर्मेशन फ्लो करने में दिक्कत आएगी, मतलब टेलीमेडिसिन सरकार एक, एक तरफ बोलती है कि टेलीमेडिसिन को प्रमोट किया जाए, लेकिन स्कैन कॉपी की स्कैन कॉपी अगर सोशल मीडिया पर नहीं डाली जा सकेगी तो फिर कैसे टेलीमेडिसिन की तरफ ग्रोथ ज़्यादा होगी। टेलीमेडिसिन का मतलब तो आपको पता ही होगा ना, जैसे डॉक्टर अपने ऑफिस में बैठे हैं लेकिन दूर दराज के एरिया में कोई पर्सन है, उसे कुछ दिक्कत है, तो वो लैपटॉप के माध्यम से या फिर मोबाइल के माध्यम से कंसल्ट कर लेता है डॉक्टर से। ये बहुत सही है वैसे टेलीमेडिसिन। जब कोविड आया था ना तब मैंने सबसे पहली बार इसका यूज़ किया था टेलीमेडिसिन का। तो कोविड में एक बेंगलोर की डॉक्टर थी, तो उन्होंने काफ़ी अच्छे से बताया था, जैसे बुखार नहीं उतर रहा था तीसरे चौथे दिन, तो उन्होंने बताया था कि आप हर छः घंटे में पैरासीटामोल लीजिए तब उतरेगा। फिर अगले दिन उतर गया था। मतलब ये ये तो एक इंस्टेंस है, मैं वैसे बोल रहा हूँ, ये फर्स्ट एक्सपीरियंस था, तो अच्छी चीज़ है ये टेलीमेडिसिन। उसके बाद lack of harmony, writer last में यही बोलते हैं कि देखो इस ड्राफ्ट में ना काफ़ी सारी कमियां हैं, एक प्रकार से ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच अपनाई गई है सरकार के द्वारा, लेकिन मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के साथ आप ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच नहीं अपना सकते। स्कूल टीचर जैसा बच्चों के साथ करता है ना, वैसी अप्रोच आप नहीं अपना सकते। ब्रॉड गाइडलाइंस आपको देनी चाहिए थी, बिल्कुल माइन्यूट डिटेल में जाके नहीं।
तो रीवर्क करने की आवश्यकता है इस ड्राफ्ट के ऊपर। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे। अगला आर्टिकल Child marriage से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, आज भी हमारे देश में काफ़ी चाइल्ड मैरिजेज होती हैं और इनको रोकने के लिए ना सरकार एक बिल पास करवाना चाहती है जिसके तहत लड़कियों की जो मिनिमम एज है ना शादी की, उसे 18 से बढ़ा के 21 किया जाएगा। सरकार को लगता है शादी की मिनिमम एज जब लड़की की 21 हो जाएगी ना तो Child marriage की जो घटनाएं हैं वो कम होने लगेंगी। बट राइटर इस प्रपोजल से इत्तेफाक नहीं रखते। तो राइटर के क्या व्यू हैं उसकी बात हम बाद में करेंगे। पहले इस प्रपोजल के पक्ष में क्या आर्ग्यूमेंट्स दिए जा सकते हैं, विपक्ष में क्या आर्ग्यूमेंट्स दिए जा सकते हैं, वो हम डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। मतलब अगर गर्ल्स की मैरिज के लिए लीगल एज इंक्रीज होती है, 18 से 21 होती है, तो इसके फायदे क्या होंगे? देखो, सबसे पहला फायदा ये होगा, अगर कम उम्र में गर्ल्स की शादी हो जाती है तो फिर ये देखने को मिला है खून की कमी हो जाती है, इसके अलावा न्यूट्रिशन की भी कमी हो जाती है। बट अगर गर्ल्स की मैरिज 21 साल के बाद होगी तो ये समस्याएं रिलेटिवली कम होंगी। नेक्स्ट, देखो, कम उम्र में लड़कियों की शादी हो जाती है तो सोसाइटी का प्रेशर आ जाता है जल्दी अपनी फर्टिलिटी प्रूव करने के लिए, जल्दी बच्चा पैदा करने के लिए। अब देखो, अगर कम उम्र में बच्चे को जन्म दिया जाता है तो इससे ना सिर्फ बच्चा अनहेल्दी पैदा हो सकता है बट मदर की हेल्थ पर भी प्रतिकूल यानी एडवर्स इंपैक्ट पड़ सकता है। ये भी एक रीजन है मैटरनल मोर्टेलिटी रेट ज़्यादा होने का। वैसे तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट मतलब बच्चे के जन्म के दौरान जो मदर्स की डेथ हो जाती है, इस रेट में हमारे देश में पिछले कुछ सालों में काफ़ी कमी आई है। लेकिन अभी भी जानकारों का यह कहना है मदर्स की जो डेथ होती है बच्चे के जन्म के दौरान, उसमें से एक मेजर फैक्टर ये है कम उम्र में, कम उम्र में बच्चे को जन्म देना यानी कम उम्र में मदर बनना। और इसका देखो एक सीधा सीधा कंसिक्वेंस ये भी होता है, अगर कम उम्र में बच्चे को जन्म दिया जाता है तो संभावना ये रहती है ज़्यादा बच्चे पैदा किए जाएंगे और ज़्यादा संभावना होती है पॉपुलेशन इंक्रीज होने की। अगर लेट उम्र में महिला मां बनती है तो फर्टिलिटी रेट कम होगी। तो एक सरकार के मन में यह भी चल रहा है कि ऐसा करके, मतलब गर्ल्स की मैरिज की लीगल एज को इंक्रीज करके पॉपुलेशन कंट्रोल की दिशा में भी आगे बढ़ा जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट ये है, जब देखो लड़कियां कम उम्र में शादी कर लेती हैं तो देखो बहुत बार ये होता है उनको जानकारी नहीं होती, अवेयरनेस नहीं होती सेक्सुअल एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में।
और आर्टिकल में कहा जाता है जब कम उम्र में शादी हो जाती है तो अपने पार्टनर्स के साथ वो नेगोशिएट नहीं कर पाती कि इस प्रकार की सेफ सेक्सुअल प्रैक्टिसेस को फॉलो करना जरूरी है या फिर हमें फैमिली प्लानिंग करनी चाहिए। उनकी जो नेगोशिएटिंग पावर होती है वो रिलेटिवली कम होती है, लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती है गर्ल्स ज़्यादा बेहतर ढंग से पार्टनर से नेगोशिएट कर पाती हैं फैमिली प्लानिंग के बारे में और सेफ सेक्स प्रैक्टिसेस के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट, पॉपुलेशन का पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया कि पॉपुलेशन कंट्रोल की दिशा में सरकार आगे बढ़ना चाहती है इस स्टेप से। उसके बाद यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है एजुकेशन लेवल। देखो आमतौर पे ग्रेजुएशन जो है वो किस एज में समाप्त होती है? ग्रेजुएशन 20, 21, 22 इस एज में ग्रेजुएशन आप कर लेते हो। डिपेंड करता है आपकी 3 साल की डिग्री है, 4 साल की है, 5 साल की है। अगर देखो 21 साल कम से कम मैरिज होगी लड़कियों की शादी के लिए, तो फिर पेरेंट्स हायर एजुकेशन के लिए मना नहीं करेंगे। अभी 18 एज है और 18 तक तो ग्रेजुएशन होती ही नहीं है। तो कई बार ऐसा होता है, खास करके रूरल एरियाज में पेरेंट्स बोलते हैं कि आपने 12वीं कर ली, बहुत है, अब आपकी शादी कर दी जाएगी। तो इस वजह से गर्ल्स हायर एजुकेशन नहीं प्राप्त कर पाती। लेकिन लीगल एज इंक्रीज होने से गर्ल्स हायर एजुकेशन प्राप्त कर पाएंगी, अपने एम्बिशंस को अचीव कर पाएंगी। सबसे लास्ट में जेंडर पैरिटी। शादी के लिए देखो लड़कों की जो मिनिमम एज है फिलहाल 21 है और लड़कियों की 18 है, तो जेंडर पैरिटी नहीं है। बट अगर लड़कियों की मैरिज के लिए मिनिमम एज जो है वो इंक्रीज कर दी जाती है, 21 हो जाती है, तो जेंडर पैरिटी हो जाएगी। ये तो हमने बात की एडवांटेजेस की, अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। मान लीजिए सरकार इस इशू को लेकर कानून बना देती है और लड़कियों की मैरिज के लिए जो लीगल एज है वो 21 हो जाती है, बट देखो लोग तो लोग हैं, इतना जल्दी वो मानेंगे नहीं। 18 से 21 साल की उम्र में भी बहुत सारी गर्ल्स की जो मैरिजेस हैं वो होती रहेंगी और इस एज ग्रुप में बहुत सारी जो गर्ल्स हैं वो तो देखो माँ भी बन जाएंगी, बट जब वो हॉस्पिटल्स जाएंगी बच्चे के जन्म के लिए तो उन्हें डर रहेगा कहीं ऐसा तो नहीं कि सरकार हमारे खिलाफ कार्रवाई कर दे, क्योंकि मिनिमम एज तो 21 है, तो कोई गर्ल 18 से 21 के बीच में कैसे मां बन सकती है। तो इस डर के चलते बहुत सारी जो गर्ल्स हैं, वुमेन हैं, वो जाएंगी नहीं हॉस्पिटल्स में डिलीवरी के लिए, तो क्या परिणाम निकलेगा इसका? परिणाम ये निकलेगा, अब देखो हॉस्पिटल्स में डिलीवरी नहीं होगी बच्चे की तो घरों में होगी, तो इससे बच्चे के जन्म के दौरान मदर्स की हेल्थ पर ज़्यादा प्रतिकूल असर पड़ सकता है और मैटरनल मोर्टेलिटी रेट कम करने की जो हम कोशिश कर रहे हैं वो बढ़ सकती है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है, अगर देखो कानून बन जाता है इस संदर्भ में तो अवेयरनेस फैलने में समय लगेगा। 18 से 21 एज ग्रुप में शादी होती रहेंगी लड़कियों की, तो अब देखो 21 से कम साल की उम्र में लड़की की अगर शादी होती है तो वो Child marriage कहलाएगी। तो Child marriage के जो केसेस हैं एकदम से बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट, देखो पिछले साल तक तो सरकार इस बात पर विचार कर रही थी जो लड़कों की एज है मैरिज के लिए मिनिमम एज 21, उसे कम करके 18 कर दिया जाए ताकि जेंडर पैरिटी आ जाए। बट एकदम से सरकार ने यह फैसला क्यों लिया? सरकार के फैसला लेने के पीछे एक मेजर रीजन ये है, पॉपुलेशन कंट्रोल करने की दिशा में आगे बढ़ना। बट देखो आपको याद होगा हमने पॉपुलेशन से संबंधित आर्टिकल को डिस्कस किया था, तो उसमें यह कहा गया था फर्टिलिटी रेट जो है वो इंडिया में ऑलरेडी कम हो रही है, तो इस प्रकार के तरीके अपनाने की आवश्यकता नहीं है फर्टिलिटी रेट को कम करने के लिए। अभी आवश्यकता यह है कि आप डेमोग्राफिक डिविडेंड को अच्छे से यूटिलाइज कीजिए, स्किल्स दीजिए। कई सारे राज्य तो ऐसे हैं जहां पे अब फर्टिलिटी रेट 2 से भी कम है। इवन सरकार जो बोलती है कि गर्ल्स की मैरिज के लिए लीगल एज को इंक्रीज करके मालन्यूट्रिशन की समस्या को कुछ हद तक एड्रेस किया जा सकता है। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो मालन्यूट्रिशन का जो ये साइकिल है, इंटरजनरेशनल साइकिल, होता क्या है, मान लीजिए मदर में न्यूट्रिशन की कमी है तो वो मदर जो बच्चे को जन्म देगी, बच्चे में भी न्यूट्रिशन की कमी मिलेगी। अब बच्चा, बच्चे में जब न्यूट्रिशन की कमी मिलेगी तो उसका दिमाग ठीक से विकसित नहीं हो पाएगा, क्योंकि देखो अगर न्यूट्रिशन की कमी होती है तो माइंड डेवलप नहीं हो पाता, वो बच्चा ठीक से पढ़ नहीं पाएगा, पढ़ नहीं पाएगा तो काम नहीं कर पाएगा, वो काम नहीं कर पाएगा तो फिर से गरीब रह जाएगा। तो पुवर्टी के कारण ये जो साइकिल है वो चलता रहता है मालन्यूट्रिशन का। तो इसलिए अगर आपको मालन्यूट्रिशन की समस्या एड्रेस करनी है ना, आप गरीबी पर ध्यान दीजिए। पुवर्टी अगर आप एड्रेस करते हो तो मालन्यूट्रिशन की समस्या को आप खत्म कर सकते हो, ना कि गर्ल्स के लिए लीगल एज को इंक्रीज करके। इवन ये भी कहा जाता है गर्ल्स और वुमेन के लिए जो न्यूट्रिशनल प्रोग्राम है उनकी इंप्लीमेंटेशन को आप इंप्रूव कीजिए, आंगनवाड़ी से लेके स्कूल्स तक। बट ऐसा करने के बजाय सरकार ने फोकस किया है एज को इंक्रीज करने पर। लास्ट में अब वे फॉरवर्ड में कहा जाता है, देखो जो भी टास्क फोर्स गठित की हुई है उस टास्क फोर्स को कुछ बातों पर ध्यान देना चाहिए। जैसे अभी जो सिस्टम है मैरिज लिमिट का, गर्ल्स के लिए 18 और बॉयज़ के लिए 21, आप इस लिमिट को अच्छे से इन्फोर्स कीजिए बजाय इसके इसको इंक्रीज करने के। ग्राउंड लेवल पे विजिलेंस अच्छे से होना चाहिए, जो चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम्स हैं उनको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए, मैरिजेस का और बर्थ्स का रजिस्ट्रेशन जरूरी होना चाहिए और अगर नहीं होता है तो फिर इसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। आप इसे अच्छे से इन्फोर्स कीजिए। लोगों के बिहेवियर में बदलाव लाने के लिए अवेयरनेस कैंपेन चलाइए ताकि जो रिग्रेसिव सोशो कल्चर बैरियर्स हैं उनको दूर किया जा सके, जिसकी वजह से जैसा हमने डिस्कस किया था समाज में एक प्रेशर होता है कपल पर कि शादी हुई, फर्टिलिटी रेट को प्रूव करना। तो ये तो देखो एक पुराने आर्टिकल की सहायता से हमने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को जाना, लेकिन अब राइट आज के आर्टिकल में राइटर के क्या व्यूज हैं वो हम जानते हैं। वो देखो डेटा की सहायता से ना ये प्रूव करने की कोशिश करते हैं, अगर आप सीधा वुमन की मिनिमम एज जो है मैरिज की इसे इंक्रीज कर देते हो तो उतना फायदा नहीं होगा, लेकिन ये देखा गया है डेटा की सहायता से वो प्रूव करने की कोशिश करते हैं कि अगर गर्ल्स ने कम से कम 12 साल तक एजुकेशन प्राप्त की है ना तो चांस कम है कि उनकी जल्दी शादी होगी। तो आप महिलाओं का जो एजुकेशन लेवल है ना उसे इंप्रूव कीजिए, इलिटरेसी को दूर कीजिए, उनको एम्प्लॉयमेंट के लिए योग्य बनाइए, स्किल्स दीजिए, तो Child marriage में ना अपने आप कमी आ जाएगी। यानी मैरिज एज इंक्रीज करोगे तो Child marriage नहीं होगी, कोई सोल्यूशन नहीं है। लेकिन हाँ सीधा सीधा यह जरूर है कि आप एजुकेशन लेवल इंप्रूव करोगे तो Child marriage जरूर कम होंगी। बांग्लादेश का एग्जाम्पल वो देते हैं। बांग्लादेश में ना महिलाओं के एजुकेशन में काफी इंप्रूवमेंट हुआ, उनको मॉडर्न स्किल्स दी गई जिससे उनकी की जल्दी जॉब लग जाए, अच्छी जॉब उनकी लग जाए। इससे Child marriage में काफी कमी आई और महिलाओं के हेल्थ और न्यूट्रिशन लेवल में भी काफी कमी आई। आप अगर महिलाओं का एजुकेशन लेवल इंप्रूव करना चाहते हो ना तो बहुत सारी स्कीम्स जो सरकार चलाती है ना उन स्कीम्स को महिलाओं के एजुकेशन लेवल से जोड़ा जा सकता है। अब देखो इस पर डिबेट हो सकती है कि जो महिलाएं इलेक्शन नहीं लड़ पाई तो उनकी कोई गलती नहीं है, तो उनको अब स्कीम्स के लाभ से क्यों वंचित रखा जाए, उनको तो दोहरा नुकसान हो गया ना। याद होगा आपको जब पंचायत इलेक्शन लड़ने के लिए जैसे हरियाणा ने मिनिमम एजुकेशन का क्राइटेरिया लगा दिया था तो काफ़ी केस गए थे कोर्ट में कि इसे बंद कर दीजिए, महिलाओं को नुकसान हो रहा है, वो इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगी। तो राइटर अंत में यही कंक्लूजन निकालते हैं कि महिलाओं को एजुकेट करना इंपॉर्टेंट है, इससे उनको पर्सनल फ्रीडम मिलती है, सोशल वेलबींग इंप्रूव होती है और देश को काफ़ी फायदा होता है, वो देश की इकोनॉमी में अच्छे से कंट्रीब्यूट कर पाती हैं। तो बस यही पूरा आर्टिकल है, वो अपनी राय देते हैं। मिनिमम एज शादी की इंक्रीज करने से फ़ायदा नहीं होगा, उनको एजुकेशन देने से होगा, सरकार को उनको एजुकेशन देने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया और हमारी आज के इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.